शहीदों की मज़ारों पर लगेंगे हर बरस मेले, वतन पर मरने वालों का बाकी यही निशान होगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं the right news और मैं हूं हिमाग्नि मोजा। दर्शकों, पंडित प्रेमनाथ भट्ट मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा आयोजित होने जा रहा है एक कार्यक्रम जो कि 27 दिसंबर को दोपहर दो बजे से Abhinav Theatre में आयोजित किया जाएगा और उस कार्यक्रम का नाम है Chetna Diwas। इस वक्त जो हमारे स्टूडियो में मौजूद है वो इस ट्रस्ट के फाउंडर मेंबर है। मैं बात कर रही हूं Hira Lal Bhat जी की। आइए जानते हैं इन्हीं से ये Chetna Diwas है क्या और इसकी कितनी इंपॉर्टेंस है इस वक्त। सबसे पहले तो अ, हीरालाल जी, आपका स्वागत है the right news में।
हिमांगनी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं राइट न्यूज़ का बहुत धन्यवाद करता हूं कि आपने मौका दिया एक ऐसी शख्सियत की जीवनी के बारे में बात करने का जिनको हम सारा समाज और सारा देश याद कर रहा है।
जी।
Chetna Diwas वास्तव में पंडित प्रेमनाथ जी भट्ट एक समाजी जीवन उनका, एक बहुत बड़े सोशल एक्टिविस्ट, पॉलिटिकल थिंकर, एक बहुत बड़े लायर, जिनकी वजह से कश्मीर में, पर्टिकुलरली कश्मीरी हिंदू में एक चेतना थी, कश्मीर में एक सहारा था।
हम्म। हम्म।
न कि सिर्फ कश्मीरी हिंदू में बल्कि जो वहाँ की मेजॉरिटी कम्युनिटी मुस्लिम्स थे वो उस लेवल के थिंकर थे कि जहाँ पर बड़े-बड़े पॉलिटिशियन भी समय-समय पर उससे परामर्श लेते थे, विजनरी थे।
जी।
और इसलिए जब 27 दिसंबर उन्नीस सौ उनानवे में जब आतंकवाद का आगाज़ हो गया तो टीकालाल जी टिपलू के बाद उन्होंने बीच में और भी कुछ हत्याएं हुई, लेकिन एक समाजी जीवन जीने वाले एक ऐसे व्यक्तित्व जो प्रेमनाथ जी भट्ट थे, उनका, उनकी हत्या 27 दिसंबर उन्नीस सौ उनानवे दिन के तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर अनंतनाग के ही उसके आबाई वतन में, होम टाउन में हुई।
हम्म। हम्म।
उसके बाद 1990 से ही, क्योंकि उनके साथ काफ़ी लोग जुड़े हुए थे, सब लोगों को लगा कि उस दिन को मनाना चाहिए, यानी उसका जो शहीदी दिवस है वो मनाना चाहिए।
जी। हम्म।
लेकिन उस वक्त के जो विचारक थे उन्होंने इस पर गहरा चिंतन किया और इस नतीजे पर पहुंचे कि उसके इस शहीदी दिवस का नाम हम रखें Chetna Diwas।
जी।
Chetna means that self introspection, हम कहाँ पर है, यानी हमारी जो दुर्दशा हुई आतंकवाद के कारण और अब हम कहाँ पर हैं।
हम्म। हम्म।
तो इस, इसलिए उस वक्त इस दिन का नाम रखा गया Chetna Diwas। हर वर्ष ये दिवस जो है 27 दिसंबर को ही मनाया जाता है। इसमें कभी भी ये नहीं होता कि आज फुर्सत नहीं या छुट्टी नहीं है, कभी चेंज नहीं हुआ।
जी। जी।
इसी दिन बराबर तब से आज तक 33 साल तो थर्टी फोर्थ Chetna Diwas है।
हम्म।
Chetna Diwas का असली यही मकसद है।
मकसद है। हम्म। अ, हीरालाल जी, अ, अगर बात करें आज के युवाओं की, तो जितना हम अपने शहीदों से कनेक्टेड हैं, हमें उनके बारे में पता है, उतना आज के युवाओं को नहीं पता है। तो इसके लिए ह- ए, अ, क्या ये कार्यक्रम इसके लिए भी आयोजित किया जाता है कि हम अपने युवाओं को अ, उन शहीदों से कनेक्ट कर सके?
देखिए, इसके दो तीन पहलू हैं, एक ही पहलू नहीं है।
हम्म।
अब जग जाहिर है कि उन्नीस सौ उनानवे नब्बे में आतंकवाद जो हुआ, उस आतंकवाद ने ऐसी शख्सियतों को खामोश किया जो कहीं ना कहीं नेशनलिज्म की बात कर रहे थे।
जी।
पंडित प्रेमनाथ जी भट्ट एक ऐसे विचारक, एक ऐसे थिंकर, वो डबल एमए थे, एलएलबी थे, लेकिन उसके जीवन के कुछ पहलू थे।
हम्म।
उस मुख्य तीन पहलू जो थे, अगर उनका निजी जीवन देखें तो वो निहायत ही साधारण जीवन जी रहे थे।
जी।
और उस निहायत ही साधारण जीवन में जबकि उनके पास वो धन संपन्न थे और इंटेलेक्चुअल पार एक्सलेंस थे, वो एक लग्जरियस लाइफ भी जी सकते थे, लेकिन उन्होंने ऑप्ट किया था कि मैं समाजी जीवन जीऊँ।
हम्म। हम्म। जी।
उनके अंदर एक आग थी, वो थी नेशनलिज्म की आग।
हम्म।
वो कश्मीर में देखते थे कि कैसे हालात बन रहे हैं, उन हालातों को वो अपने लेखों के द्वारा सारे राष्ट्र में पहुंचाते थे पत्रिकाओं के माध्यम से कि यहाँ पर क्या क्या घट रहा है।
हम्म। हम्म।
अब जो उनका उस व्यक्तित्व को, या अगर हम टीकालाल जी टिपलू की बात करें, बाकी सभी जो शहीद हुए उनमें कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी आवाज़ बड़ी प्रखर थी, तो उनको युवा पीढ़ी तक लेने के लिए ही काफ़ी नहीं है कि उनके पास तो जाएगा ही जाएगा आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ।
हम्म।
जो टेक्नोलॉजी आज की वर्तमान टेक्नोलॉजी है, आपका मीडिया चैनल्स है, आपका व्हाट्सएप है, आपके फेसबुक है, तो उनके माध्यम से तो आज पहले से ज़्यादा तरीके से लोगों तक पहुंचाया जा सकता है।
जी।
लेकिन साथ साथ ये भी है कि अब इन तीस चौंतीस वर्षों में अभी भी हम उस जो मातृभूमि हमारी है वहाँ पर वापस नहीं है।
बिल्कुल।
हमारी लड़ाई फील्ड में भी है, पॉलिटिकल लेवल पर भी है, सोशल लेवल पर भी है।
हम्म।
इसलिए जब चेतना दिवस हम मनाते हैं तो अभी इसके क्रम में हम कम से कम दस कॉर्नर मीटिंग्स की, जहाँ जहाँ भी हमारा समाज रहता है वहाँ जाते हैं।
हम्म।
तो दस कॉर्नर मीटिंग्स में कुछ नहीं तो मेरे पास जो आंकड़ा है आठ नौ सौ लोगों के साथ हमारा डायरेक्ट संपर्क हो गया।
हम्म।
हम क्या करते हैं कि हर कॉर्नर मीटिंग में वर्तमान में आज के डेट में कौन से मसले ऐसे हैं जिनको समाज के सामने उजागर और पावर सेंटर के पास उजागर करना चाहिए।
जी।
हमारा एक क्रम है कि हम वहाँ पर बहुत सारे स्पीकर नहीं रखते, कम्युनिटी की तरफ से हर वर्ष एक स्पीकर वो पहले से चुना जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दो हज़ार आठ में मैं भी, मुझे भी सौभाग्य मिला, मैं कम्युनिटी स्पीकर था इस मंच पे।
जी।
तो इस वर्ष भी हमारा एक कम्युनिटी स्पीकर है जिसका हमने चयन किया है।
हम्म। हम्म।
तो ये सारे मसाइल हम कलमबंद करते हैं, सजेशंस, और फिर कम्युनिटी स्पीकर के साथ डिस्कस करते हैं।
और उस दिन एक ही कम्युनिटी स्पीकर बोलता है समाज की तरफ से और उन मसाइल को, उन जो आज के मुद्दे हैं उनको उजागर करता है।
हम्म। जी।
यानी एक कनेक्टिविटी, हमारे तकलीफों को भी जाहिर करना वहाँ।
हम्म।
दूसरी बड़ी बात है कि सबसे बड़ा ऋण, मैं मैंने ये शब्द दिए हैं, कई बार मेरे कुछ मित्र बोलते हैं आपने नया दिया, हमारे ऋण होते हैं, जैसे हम कहते हैं हमारे पास देव ऋण है, पितृ ऋण है, ऋषि ऋण है।
हम्म।
मैंने कहा कि हमारे पास एक और ऋण जुड़ गया है, जो ये जिन्होंने ये बलिदान दिया है उनका भी ऋण है, उसको मैं बलिदान ऋण कहता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमारा कर्तव्य है कि जो उनका दिन है इसको हम, चाहे हमारी डिमांड हो या ना हो, लेकिन हम उनको नहीं भूल सकते जिन्होंने देश के लिए, समाज के लिए अपना बलिदान दे दिया।
बलिदान दिया है।
पंडित प्रेमनाथ जी भट्ट अपने आप को बचा सकते थे, उनको पता था कि मेरे मैं हिट लिस्ट में हूँ।
हम्म।
वो उस वक्त जम्मू में ही थे।
हम्म।
जब उसको किसी ने कहा कि आप वापस कश्मीर नहीं जाइए, तो उनका जवाब था कि मैं उन लोगों को क्या मुंह दे दिखाऊं जो इस वक्त तकलीफ में।
हाँ।
वो वापस गए और ये जानने के बाद भी कि मैं हिट लिस्ट में हूं, उन्होंने उन वैल्यूज के लिए अपने आप को शहीद कर दिया।
बिल्कुल।
तब हम बचे हैं। आज अगर हम कहीं बात करते हैं तो ये उन शहीदों के कारण हम आज जी रहे हैं। तो इसलिए हमारा कर्तव्य है कि हम उनको याद करें, हर प्रकार से याद, सामूहिक तौर से याद करें या इंडिविजुअल लेवल पर भी याद करें और हर जगह तक पहुंचाए।
हम्म।
इस साल एक एडेड एडवांटेज है इस चेतना दिवस पर। आज तक अगर मैं देखूं तो कई मुख्यमंत्री आए हैं।
हम्म।
तो दिल्ली के मदन लाल खुराना, साहिब सिंह वर्मा जो चीफ मिनिस्टर दो बार रहे हैं वहाँ पर, वो आए हैं।
जी।
इसमें हमारे अरुण जेटली जी आए हैं।
हम्म।
इस वक्त जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन वो आई है, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला आए हैं, एक समय गिरीश चंद्र सक्सेना आए हैं।
हम्म।
यानी इस चेतना दिवस की महानता इतनी है कि इस लेवल तक के लोग इसमें आए हैं। और इस साल हमें बड़ी खुशी होती है कि इस साल भारतीय जनता पार्टी के जो स्पोक्स पर्सन है राष्ट्रीय लेवल पर सुधांशु त्रिवेदी, तो उनको हमने निमंत्रण दिया, वो आ रहे हैं। और हमें और अधिक खुशी हो रही है कि हमारे महामहिम उपराज्यपाल श्रीमान मनोज सिन्हा जी भी इस साल इस कार्यक्रम में आ रहे हैं।
जी।
तो स्वाभाविक है कि हमारे जो प्रॉब्लम्स है तो वो उनके सामने पड़ेगी तो दिल्ली दरबार तक भी जाएगी और यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन तक भी जाएगी।
हम्म। जी।
यानी दो तरफा हम शहीदों को याद भी करते हैं और साथ साथ अपनी प्रॉब्लम्स को भी हाईलाइट करते हैं, ताकि आखिर आज नहीं तो कल इन प्रॉब्लम्स का जो निवारण होना है या तो दिल्ली सरकार से होगा या यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पर राज्यपाल महोदय से, उपराज्यपाल महोदय से होगा। इसलिए हमारा कर्तव्य है कि हम समाज की बात को रखें।
जी।
इसलिए भी ये चेतना दिवस के रूप में लोगों का आना और इसमें पार्टिसिपेट करना, और करते भी अच्छी तादाद में है।
हम्म।
इस वर्ष भी उसी गरिमा के साथ चेतना दिवस को हम मना रहे हैं।
हीरालाल जी, आज के समय में कितना ज़रूरी है ऐसे कार्यक्रमों का होना? क्योंकि अगर मतलब यही मैं युवाओं की ही बात करूंगी कि हम कैसे अपने बच्चों को बताएं कि टीका लाल टिपलू जैसे या प्रेमनाथ भट्ट जैसे लोग भी मौजूद थे कश्मीर में, जिन्होंने अपने देश के लिए, अपने प्रदेश के लिए शहादत दी है।
देखिए, हमारे समाज ने 14 सितंबर को बलिदान दिवस एस्टेब्लिश किया है डे, और पूरे देश में अब इस वर्ष देखा तो इंटरनेशनल लेवल पर भी, कई विदेशों में भी, जहाँ पर भी हमारा समुदाय रहता है, उन्होंने उस दिन को मनाया। उस दिन कहीं जमा होते हैं, अपने शहीदों की जीवनी पर बोलते हैं, अपने मसाइल पर बोलते हैं। जहाँ तक पंडित प्रेमनाथ जी भट्ट का ताल्लुक है, वो मैंने आपको पहले भी बोला कि वो एक ऐसे विचारक थे जिनके लेख पूरे देश में पत्रिकाओं में छपते थे। उसके कारण उनकी एक बड़ी छवि थी। वो विवेकानंद केंद्र के साथ काफ़ी जुड़े थे, यानी विवेकानंद केंद्र नागडेडी जो एस्टेब्लिश हुआ है, एकनाथ जी रानडे ने वो एस्टेब्लिश किया था, जो फाउंडर मेंबर थे उसके, तो उनके और प्रेमनाथ जी भट्ट के संबंध बहुत करीब थे।
जी।
और जब उन्होंने वो एस्टेब्लिश किया और उनकी ही वजह से जब वो फला फूला वहाँ, तो विवेकानंद केंद्र ने जब उनकी शहादत हो गई तो उन्होंने वो जो उसके प्रेसिडेंट बालकृष्ण जी थे, उन्होंने कहा कि मैंने जीवन में ऐसा व्यक्तित्व नहीं देखा जिन्हों जिन्होंने जिन्होंने अपने गुस्से पर पूरा काबू किया था और इस मतलब पदवी के प्रेमनाथ जी भट्ट थे। अब उन्होंने उसी विवेकानंद केंद्र ने उनके शहादत के बाद उनके आर्टिकल्स को कंपाइल करके एक पुस्तक बनाई, जो उस पुस्तक का टाइटल है the truth foretold, ऐसा सत्य जो पहले कहा गया था। अगर आप भट्ट साहब के लेखों को पढ़ेंगे तो उसमें कई लेख ऐसे हैं जिसमें इस बात का जिक्र है कि अफगानिस्तान में जो तालिबान है और तालिबान फोर्स का इस एशिया में और ख़ासकर पाकिस्तान इस एरिया में कौन सा असर पड़ेगा और आखिरकार वो असर कैसे जम्मू कश्मीर में पड़ेगा और वो कितना घातक हिंदू के लिए होगा।
अच्छा।
ये आर्टिकल उन्होंने उन्नीस सौ इक्यासी में लिखा, जबकि हमें ये कल्पना भी नहीं थी।
क्या बात, पता भी नहीं था।
यानी कई बार लग रहा है कि उनको सत्य दिख रहा था और वो लिख भी रहे थे।
हम्म।
तो उस किताब को आज भी मैं जब यहाँ आया तो कई लोगों ने मुझे फ़ोन करके उनके आर्टिकल मांगे और मुझे लग रहा है कि रिसेंट कुछ दिनों में वो आर्टिकल पेपरों में भी आएंगे। यानी उन आर्टिकल से लगता है कि उसकी कितनी विजन थी। उस किताब के जब बाहर लिया हमने, कॉन्स्टिट्यूशन क्लब दिल्ली में उसका रिलीज़ किया था, तो उसके बाद उस किताब की पूरे देश में जितने विचारक है, थिंकर है, उस किताब को लेकर के पढ़ते हैं। और उस किताब का फॉरवर्ड अगर आप पढ़ोगे और जगमोहन जी उस किताब में, उस फॉरवर्ड में भट्ट साहब के बारे में क्या लिखते हैं, तो इंसान का पता चलता है कि किस लेवल का व्यक्तित्व था। तो इसलिए हमारी जो युवा पीढ़ी है, हमारा कर्तव्य है उन तक के, अगर आप देखेंगे सत्ताईस दिसंबर को ये यूनिक प्रोग्राम होता है जिसमें हमारे सारे परिवार के सदस्य आते हैं।
बिल्कुल,
बुजुर्ग आते हैं, जवान आते हैं, महिलाएं आते हैं और हमारी प्राथमिकता रहती है, फोकस रहता है कि जो नई पीढ़ी है जवान, जिसका बच्चा घर में है, वो भी उस दिन इस कार्यक्रम में आता है।
हम्म। हम्म।
ये एक तरीका है। दूसरा तरीका है कि उसकी किताबों, उसके लेखों को आज की युवा पीढ़ी जो है, कई लोग कहते हैं कि वो डिटैच्ड हैं, लेकिन मेरा मानना है कि वो हमसे ज़्यादा तेज़ है। अगर वो एकेडमिकली तेज़ है, अगर वो प्रोफेशनल स्किल में तेज़ है, अगर वो IT sector में तेज़ है, तो वो इस डिजिटल दुनिया में भी तेज़ है।
हम्म।
और मैंने मेरे संपर्क में कई ऐसे युवा है जो हमसे ज़्यादा पढ़ते हैं, लिखते हैं, तो उनको उन तक ये पहुंचने की ही आवश्यकता है।
जी।
वो काम हम भी कर रहे हैं और आप TRN के माध्यम से भी कर रहे हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
तो हम सबका कर्तव्य है कि ऐसे महानुभावों की जीवनी हम उन तक पहुंचाएं।
पहुंचाएं।
ये कार्य हो रहा है, कर रहे हैं।
जी। हीरालाल जी, बात करें आपकी तो क्या आप पर्सनली पंडित प्रेमनाथ भट्ट जी को जानते थे?
हिमांगिनी जी, मेरा जीवन जो आरंभ हुआ है बहुत पहले 1977, 77 में मेरा जब मैट्रिक हुआ तो तब से मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के साथ थोड़ा जुड़ा रहा। लेकिन असली जीवन को जो स्वरूप मिला मुझे वो 1980-81 में मैं डिग्री कॉलेज अनंतनाग में बीएससी प्रीवियस में मेरा एडमिशन हो गया, तो तब अनंतनाग नागबल में ये पंडित प्रेमनाथ जी भट्ट के संपर्क में आया और उसके बाद मेरी जो समाजी जीवन है उसके मेरे मेंटर मैं मानता हूँ समाजी जीवन में मेरे गुरु जो रहे हैं स्वर्गीय पंडित प्रेमनाथ जी भट्ट ही रहे हैं, क्योंकि मैंने लगातार आठ नौ वर्ष जब तक उनका अनफॉर्चुनेट वो असैसिनेशन हो गया, उन्होंने अपना सर्वस्व बलिदान दिया, तो वहाँ तक मैं उनके साथ कनेक्टेड रहा और उसके बाद भी आज तक जो उसका ट्रस्ट बना, फिर उसके फाउंडर रहा, वो तब से आज तक Chetna Diwas में बहुत हिस्सा ले रहा हूँ, अपने यार दोस्तों और बाकी सभी को इसमें इन्वॉल्व करता हूँ।
हम्म। जी। हम्म। जी। कनेक्टेड है। जी। जी।
यानी मैं पिछले अगर मैं देखूँ तो 30-35 वर्षों से इस के साथ जुड़ा हूँ और भट्ट साहब के साथ मेरा बहुत ही निजी संबंध रहा है।
हम्म।
बहुत 86 के राइट्स में जब अनंतनाग में राइट्स हुए तो तब भी उनके मार्गदर्शन से ही हमने अपने आप को संभाला था। वो एक विजनरी थे तो मार्गदर्शन भी करते थे, वो इमोशनल नहीं होते थे कि आज ये हुआ तो ये कर दो, नहीं, उनकी पूरी पकड़ थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो तब से जाकर के मैं मतलब 80-81 से लेकर के उनके साथ बराबर उनके जीवन के अंत तक मैं उनके साथ जुड़ा रहा हूँ।
जी।
मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ कि उनके नेतृत्व में बहुत सामाजिक काम सीखे हैं और आज तक उनको निरंतर कोशिश कर रहा हूँ निभाने की।
जी। हम्म। तो उनके जीवन से आपने क्या सीखा और आप क्या छाप डाली उनके जीवन ने आपके जीवन पर?
आ, बड़ी बात तो यह है कि सबसे बड़ी छाप जो ये थी कि आप कभी भी जीवन में हताश नहीं होना, अपने आप को थका हुआ महसूस नहीं करना।
जी।
आपको समाज में कार्य करते करते बहुत बार लगता है कि यार कोई सुनता नहीं या किसी को समझ नहीं आती है, समाज एक साथ नहीं हो रहा है, एकजुट नहीं हो रहा है।
हम्म।
जो आपके अरमान होते थे, जो भट्ट साहब के भी अरमान थे, अमरनाथ जी वैष्णवी के थे, टीकालाल जी टिपलू के थे, जिनके लिए उन्होंने कार्य किया।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन उनका जो मेरे पास एक लेटर है, उनका 85 की लेटर, जब वो दिल्ली के एम्स में एडमिट थे तो उनका एक सर्जरी थी यूरेथ्रा की, तो मुझ मेरे पास वो ओरिजिनल लेटर उनकी मौजूद है। उसमें उन्होंने मुझे कहा था कि आ, आप जीवन में कभी हताश नहीं होना, आप जीवन में निरंतर ये तपस्या है ये करते रहना।
हम्म।
और तब से जाकर के आज तक मैं भी पिछले 40-45 वर्षों से समाज में काम कर रहा हूँ, एक कार्यकर्ता के नाते काम कर रहा हूँ, जहाँ जो जिम्मेवारी मिलती है उसको निभाते हुए काम करता हूँ। ये पीठ नहीं दिखाता हूँ, कोशिश एक ही है। दूसरी बात जो बड़ी थी कि सेल्फ डिसिप्लिन, उनका इस पर बड़ा जोर था। अगर आप ट्रस्ट की किसी बैठक में कभी आ जाओगे, आप देखोगे बाहर जूते तक लाइन में रहते हैं, यानी अंदर लोग कैसे होंगे कोई किसी को क्रॉस नहीं करता।
हम्म। क्या बात। हम्म।
एक सेल्फ डिसिप्लिन की बात।
हम्म।
तीसरी बात जो उनके उनसे मैंने सीखी थी वो मेरे निजी लाइफ को बहुत प्रभावित कर गई। हालांकि मैं वर्क्स डिपार्टमेंट में मैंने काम किया है, कार्यरत रहा है। मैं बहुत पहले 81 में उनके पास गया था, कुछ 20-25 रुपए लेकर के, एक एक रुपए गाँव से जमा किया था अपने लड़कों से कि कुछ लाइब्रेरी से किताबें दे दो।
हम्म।
वो उनके पास गया तो उसने मुझे मना किया कि पैसे तूने कभी जमा नहीं करने। और तब से आज तक मेरी ये वीकनेस रही, मैं पैसा जमा नहीं कर पाता हूँ।
जी।
I don't indulge in these matters कि पैसा है, अब कई लोग ये आरोप लगाते हैं उन्होंने पैसा खाया, इसने ये खाया, तो हम जमा ही नहीं करते।
जी।
इसलिए ट्रस्ट जो है अगर आप देखोगे अजीब लगेगा आपको, इतने बड़े कार्यक्रम करने के बावजूद भी हम अपनी जेब से निकालते हैं, कार्यक्रम करते हैं, समाप्त करते हैं, no contribution from public, so that कि कोई भी उंगली नहीं उठा सकता कि इनके पास ये कुछ मूल्य है जो जिन मूल्यों के आधार पर इंसान जी सकता है, एक अच्छा अच्छी लाइफ गुजार सकता है और समाज के लिए कंट्रीब्यूशन दे सकता है।
जी। जी। जी।
तो यही दो तीन वैल्यूज़ है जो मैंने उनसे, और सबसे बड़ा वैल्यू ये था कि राष्ट्रभक्ति, वो राष्ट्रभक्ति से ओतप्रोत थे।
हम्म।
उनके आर्टिकल्स में आप देखोगे कि वो तब कहते हैं कि जो ये तीन सौ सत्तर लगा था वहाँ पे, तो वो कैसे कह रहा था कि ये जो इम्पीडिमेंट है, रुकावटें हैं, ये नहीं होनी चाहिए थी, पूरा राष्ट्र का विलय हो, किसी को ना लगे कि मैं कुछ अलग हूँ।
हम्म।
तो ये उनके आर्टिकल से क्लियर है सामने।
हम्म।
तो वो जो स्पिरिट है वो हमें भी अंदर है, तो उसी के हिसाब से आज तक मैं काम करता हूँ।
जी। हीरालाल जी, शुक्रिया अपना इतना कीमती समय देने के लिए। पर जाने से पहले मैं एक सवाल ज़रूर पूछना चाहूँगी कि आपको क्या लगता है कि टीकालाल टिपलू या प्रेमनाथ भट्ट जैसी पर्सनैलिटी आजकल हमें देखने को कम क्यों मिल रही है?
देखिए, उनका अपना जीवन था। अब टीकालाल जी थे, प्रेमनाथ जी थे, उन्होंने अपना जीवन जिया, उन्होंने दे दिया। तब सामान्य हालात थे, हम भूमि पर थे, हमारी व्यवस्था थी, हमारे अपने गांव थे, अपने मोहल्ले थे, जान पहचान के लोग थे।
हम्म। हम्म।
आज हम अपनी भूमि से उखड़ गए हैं, रूटलेसनेस है। उसके बाद हमारा बिखराव हो गया सारे देश में, विश्व भर में।
हम्म।
अब चूंकि वो कहते हैं ना, जब घर नहीं रहा तो हम हर एक चीज़ को और जहाँ पर बैठे वही घर हो गया। उसके कारण समाज में ऐसा लग रहा है कहीं बार कि ऐसी पर्सनालिटीज नहीं है, अ, लेकिन मुझे लग रहा है कि अगर आज के डेट में मैं वहाँ होता तो कहीं लोग शायद मेरे को भी रिकॉग्नाइज करते नहीं, उसके बाद ये भी तो है। लेकिन हालात ही ऐसे हो गए हमारे, उसकी वजह से, बट मुझे लग रहा है कहीं बार कि समाज में खोजने की आवश्यकता है, अच्छे लोगों की कमी नहीं है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म,
मैं वसूख से आपके चैनल से ये कह सकता हूं कि मैक्सिमम पीपल जो हमारी कम्युनिटी के बहुत अच्छे हैं, अच्छा सोच भी है, अच्छी विचारधारा भी है, नेशनलिस्ट है सारे।
हम्म,
कुछ लोग होते हैं जो किसी के कहने पर, बहकावे पर थोड़ा बहुत विघटनकारी होते हैं या नैरेटिव ऐसा डेवलप करते हैं जो राष्ट्र विरोधी या कम्युनिटी विरोधी होता है।
जी।
लेकिन आज की टेंडेंसी क्या है, इस नेगेटिविटी को ज्यादा फैलाया जाता है, ये वायरल हो जाता है, अच्छा ही वायरल नहीं हो जाती।
हम्म। नहीं होती है।
लेकिन आशा है कि जहां पर हमारी कम्युनिटी के भी कहीं अच्छे चैनल्स हैं, जैसे आप लोग काम करते हैं और भी लोग, अ, सामने आ रहे हैं काम करने के, मैं, मैं ऑप्टिमिस्टिक हमेशा रहा हूं। मुझे पूरा विश्वास है कि भविष्य हमारा अच्छा होगा, क्योंकि अच्छे लोग ज़्यादा ठीक तरह से आगे चलेंगे तो वो जो नेगेटिव नैरेटिव चलाने वाले वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटेंगे। अभी भी लोग है, सिर्फ उनको खोजने की आवश्यकता है।
जी बिल्कुल। तो दर्शकों याद रखिएगा, 27 दिसंबर दोपहर 2 बजे से Abhinav Theatre में जरूर आइएगा, क्योंकि आपको इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा अपने शहीदों को नमन करने का या उन्हें श्रद्धांजलि अर्पण करने का। इसी उम्मीद के साथ मुझे और मेरी वीडियो जर्नलिस्ट प्रिया भट्ट को दीजिए इजाजत। बने रहे द राइट न्यूज के साथ। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। नमस्कार।
नमस्कार।